हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल Aj Medicines में। मेरा नाम है अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नए टॉपिक के साथ फिर से हाजिर हूँ। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा pregabid nt tablet के बारे में। Pregabid nt tablet के मैं आपको use, dose, benefit, side effect सब कुछ बताऊंगा। आप बने रहिए इस चैनल पे। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो वीडियो कर लो लाइक, चैनल को कर लो सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल जरूर कर दें, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं मेडिसिन से रिलेटेड या फिर आपके हेल्थ से रिलेटेड, तो वो आप तक नोटिफिकेशन के द्वारा सबसे पहले जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। Pregabid nt tablet दो दवाओं से मिलकर बनी एक एलोपैथिक दवा है, जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से डायबिटिक न्यूरोपैथिक के दर्द के इलाज के लिए इसे यूज़ किया जाता है। इसके अलावा और भी कई प्रॉब्लम्स में इसे यूज़ किया जाता है, वो मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा और ये भी बताऊंगा इसे लेने का सही तरीका। साथ-साथ हम ये भी जानेंगे कि इन्हें इसका इस्तेमाल अपनी मर्जी से नहीं करना चाहिए। तो आप लोग बने रहिए वीडियो में। दोस्तों, फिलहाल मैं आपको दिखाता हूँ इसकी पैकेजिंग, आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे। Pregabid nt tablet, ये एक पत्ते में पंद्रह टैबलेट आती हैं और इस पंद्रह टैबलेट का जो प्राइस है वो है लगभग तीन सौ तीस रुपये, यानी three hundred thirty rupees only. Company से बनाती है इंटास फार्मास्यूटिकल्स और कॉम्पोजिशन इसके अंदर होता है। इसमें होता है प्रेगाबालिन 75 एम जी और इसमें होता है नॉरट्रिप्टिलिन टेन एम जी। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ इसे किन किन प्रॉब्लम्स में यूज़ किया जाता है। दोस्तों, जिन लोगों को शुगर हो और उनको बहुत ज़्यादा कमर में दर्द रहता हो, तो ऐसी कंडीशन में अगर इसे दिया जाए तो उसमें ये बहुत ही अच्छा काम करता है। या फिर किसी के घुटनों में बहुत ज़्यादा दर्द रहता हो तो घुटनों के दर्द में भी ये बहुत अच्छा वर्क करता है। और अगर किसी के मांसपेशियों में दर्द रहता हो बहुत ज़्यादा, तो वो लोग अगर इसका इस्तेमाल करें तो उसमें भी ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। साथ-साथ मैं आपको बताना चाहूँगा, बहुत लोगों के नसों में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, तो नसों के दर्द के लिए भी ये बहुत अच्छा होता है। अगर वो इसे लेते हैं तो उनमें बहुत जल्दी आराम मिल जाता है। और दोस्तों, मैं आपको बता दूं, अगर किसी को ट्राइजेमिनल न्यूरोलॉजिया की प्रॉब्लम है, इसमें क्या होता है, इसमें आप स्क्रीन पे देख पा रहे होगे, ये बिल्कुल चेहरे पे दर्द होता है। अगर कोई ब्रुश करता है तो तब भी दर्द होता है, बहुत ज़्यादा दर्द होता है इसके अंदर। तो ऐसी प्रॉब्लम में भी इसे यूज़ किया जाए तो उसमें भी ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो ये है इसके benefits जिसमें ये सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि जो भी दवा हम यूज़ करना चाहते हैं उसके side effect हमें मालूम होने चाहिए, साथ-साथ उसकी पूरी जानकारी भी होनी चाहिए। और अगर आप चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगा, आप वहां क्लिक करके मुझे डायरेक्ट फॉलो कर सकते हो।
अब मैं आपको बताता हूँ इसे यूज़ करने का सही तरीका। दोस्तों, इस टैबलेट को यूज़ करने का जो सही तरीका है वो है एक टैबलेट रात को सोने से पहले रोज़ लेना होता है, कम से कम पंद्रह दिन या फिर डॉक्टर जब तक आपको कहें तब तक आप इसे लीजिए। और कई कंडीशन में जिसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है किसी को तो उसमें दो टाइम भी इसे दिया जाता है, यानी सुबह एक टैबलेट और शाम को एक टैबलेट, इस हिसाब से भी दिया जाता है। तो ये उनको दिया जाता है जिनको दिक्कत ज़्यादा होती है। अगर आप नॉर्मली इसे यूज़ कर रहे हो तो एक टैबलेट पर डे आप ले सकते हैं। इस तरीके से आप इसे यूज़ कर सकते हैं। चलिए अब जानते हैं इससे होने वाले साइड इफ़ेक्ट। दोस्तों, दवा लेने के बाद अगर आपको बहुत ज़्यादा कब्ज़ बनने लगे तो समझ लीजिए आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपको धुंधला दिखाई देने लगे तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपको पेशाब करने में बहुत ज़्यादा दर्द होता हो, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही हो तो ऐसी कंडीशन में भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा, या फिर आपको नींद बहुत ज़्यादा आने लगे तो भी आप समझ सकते हो कि आपको ये सूट नहीं हो रहा है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, इसके अलावा भी कुछ साइड इफ़ेक्ट इसके देखे जाते हैं। आप जब दवा लेते हो और आपको किसी भी तरीके की प्रॉब्लम देखी जाए तो आप इस दवा को रोक दें और फ़ौरन अपने डॉक्टर से मिलें। और कोई भी दवा यूज़ करने से पहले आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। डॉक्टर की सलाह के बिना कोई भी दवा यूज़ ना करें। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही। कल फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.